Hello friends, welcome to all of you. मैं प्रशांत चौबे आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए फिर से एक नए टॉपिक पर हम आए हैं। तो ये हैं नेल्सन मंडेला जी। तो इन्होंने एक स्टेटमेंट दिया था कि लोगों को उनके मानवाधिकारों से वंचित करना उनकी मानवता को चुनौती देना है। तो इस स्टेटमेंट से आप समझ गए होंगे कि किस टॉपिक पर बात होनी है, यानी मानवाधिकार से संबंधित चीज़ों पे बात करेंगे हम। क्यों आखिर इस टॉपिक की ज़रूरत पड़ी, जो है इसको लेके क्या है, जो है कोरोना वायरस फैला है, लेकिन कोरोना के भी मामले में हम मानवाधिकारों को देखेंगे क्या है। तो मानवाधिकार तथा राष्ट्रीय मानवाधिकार की भी हम बात करेंगे क्या है, थोड़े से उसको मैटर को समझेंगे कि क्या है। तो सबसे पहले थोड़ी सी हम परिभाषा समझ लेते हैं, ठीक है, और क्यों ऐसी चीज़ आन पड़ी कि इसको लाने की ज़रूरत पड़ी। तो देखिए, तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने जो है केंद्र सरकार से सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को एक एडवाइजरी जारी करने को कहा है और कहा है कि आम जनता के मानवाधिकार के उल्लंघन किए बिना देशव्यापी जो लॉकडाउन हुआ है उसको सही ढंग से लागू किया जाए। अब यहाँ लाग मानवाधिकार का मतलब ये नहीं है कि हम बिना किसी कारण से ही लगें घूमने और अगर पुलिस हमें मारती है या हम पे सख्ती दिखाती है तो हम ये कहें कि हमारे मानवाधिकार का उल्लंघन हो रहा है। तो जी नहीं, यहाँ पर ये चीज़ नहीं लागू होगी। चलिए थोड़ी सी मानवाधिकार की परिभाषा को हम देखते हैं। तो मानवाधिकार की परिभाषा की अगर हम बात करें तो मानव अधिकार से अभिप्राय मौलिक अधिकार एवं स्वतंत्रता से है और जिसका जो है सभी प्राणी हकदार है, ठीक है। तो ये तो मानवाधिकार से जुड़ी हुई चीज़ों की बात हुई। संयुक्त राष्ट्र संघ के अगर मानवाधिकार संबंधित चीज़ों को हम देखें तो वो कहते हैं कि मानवाधिकार जो है व्यक्ति के जाति, लिंग, राष्ट्रीयता, भाषा, धर्म या किसी अन्य प्रकार से भेदभाव किए बिना उनको प्राप्त हो। तो ये चीज़ आप जानते होंगे कि हमारे मूल अधिकारों में भी इस चीज़ की बात हुई है। भारतीय संविधान के मूल अधिकार में भी जो है इस तरह की बात हुई कि जो अधिकार हमें प्राप्त हैं जो नागरिक जो है, उसी तरह कई बार जो है विदेशियों को भी वो अधिकार हमारे यहाँ प्राप्त होते हैं, कुछ अधिकारों को छोड़कर। चलिए आगे नेक्स्ट पॉइंट को देखते हैं। अब ये क्या है, तो मानवाधिकार जो है, अब इस विषय पे थोड़ा सा थोड़ा सा अंदर चलते हैं इसके में। तो मानवाधिकार से मुख्यतः जीवन और स्वतंत्रता का अधिकार और यातना से मुक्ति का अधिकार, ठीक है, ये चीज़ हुई। अब ये आखिर क्यों बना भारत में मानवाधिकार या उससे जुड़ी हुई, तो वही चीज़ मैं बता रहा हूँ कि मानवाधिकार में मुख्यतः जीवन और स्वतंत्रता का अधिकार और यातना से मुक्ति का अधिकार, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार, काम एवं शिक्षा का अधिकार, ये चीज़ें भी शामिल हैं। तो मैंने ये चीज़ें बताई आपको, ये भी चीज़ शामिल है, ठीक है। और संयुक्त राष्ट्र संघ का बताया ही कि मानवाधिकार जाति, लिंग, राष्ट्रीयता, भाषा, धर्म और किसी अन्य आधार पर भेदभाव किए बिना जो है उनको जो है हमको अधिकार मिले और कोई व्यक्ति बिना किसी भेदभाव के इन अधिकारों को प्राप्त करने का हकदार भी होता है। अब भारत में अगर मानवाधिकार की हम बात करें तो यहाँ पर इन अधिकारों की रक्षा के लिए भारत में जो है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग जो है वह बना हुआ है। लाने के पीछे के कारण क्या रहे कि थोड़ा सा अगर आप बैकग्राउंड में जाइए तो उन्नीस सौ तिरानवे के पहले और भी पहले कई बार क्या होता था कि कई जगह ह्यूमन राइट्स के वायलेशन होते थे जो है, तो वो चीज़ें पुलिस के द्वारा भी हो जाती थी, लोगों के द्वारा भी हो जाती थी जो है। तो वहाँ पर इन आयोग, उस आयोग का गठन किया गया कि आप ये निगरानी रखें कि कहाँ पे मानवाधिकार का उल्लंघन हो रहा है, कहाँ पे नहीं हो रहा है, या किसी भी प्रकार से जो है मानवाधिकार का हनन ना हो। तो इन चीज़ों को देखते हुए भारत में जो है 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को जो है मानवाधिकार आयोग की गठन किया गया। और यह जो संस्था है एक तरह से स्वतंत्र और वैधानिक संस्था है भारत की। यह किसी भी तरीके से जांच कर सकती है, किसी भी तरीके से कार्य कर सकती है ह्यूमन राइट्स के लिए। अब थोड़े से इसके सदस्यों की बात कर लेते हैं क्योंकि एग्जाम से रिलेटेड चीज़ है, ठीक है। तो यह जो है बहुसदस्यीय यानी सात सदस्य इसमें होने ही होने हैं। तीन सदस्यों का जो होता है इसमें मनोनयन होता है, बाकी जो चार रहेंगे तो वो तो फिक्स हैं बिल्कुल राष्ट्रपति जी और प्रधानमंत्री के द्वारा, ठीक है। तो ये चीज़ थी, ये तीन पॉइंट मैंने आप क्लियर कर दिए। तो अब इसमें से क्या होता है कि सात सदस्यीय एक संस्था है, ठीक है, जिसमें जो है सात सदस्य होंगे, ये तो तय है। अध्यक्ष जो है और सदस्यों की जो नियुक्ति है वो राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली जो है एक कमेटी के द्वारा किया जाएगा, ठीक है। दूसरा है जो है आयोग में पांच और सदस्य रखे जाते हैं जो भिन्न भिन्न क्षेत्रों से होते हैं, जैसे कानून से भी होते हैं, जांच विभाग से भी होते हैं, जो नीति निर्माता होते हैं, जो अनुसंधान के कार्यों में लगे रहते हैं उनसे भी, और कार्यक्रम और प्रशिक्षण और प्रशासन विभाग से होते हैं, यानी एडमिनिस्ट्रेशन से भी यह लोग आते हैं, ताकि ऐसा नहीं है कि आप ही के साथ मानवाधिकार या किसी आम नागरिक के साथ मानवाधिकार का उल्लंघन हो जाए। कई बार कई ऐसी संस्थाएं हैं जहां पर भी ह्यूमन राइट्स के वायलेशन हो जाते हैं, तो उनको देखने के लिए इस आयोग का गठन किया गया। अब अगर इसको देखा जाए तो ये चीज़ें क्या करेंगी, इनकी कार्य तथा शक्तियों के बारे में हम थोड़ा सा देख लेते हैं। अब थोड़ा सा कार्य तथा शक्तियों पे देखते हैं। तो पहले पॉइंट को आप देखेंगे तो मानवाधिकार का उल्लंघन से संबंधित अगर कोई भी मामला आता है और यदि वो मामला जो है एनएचआरसी यानी नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के संज्ञान में आता है या कोई शिकायत करता है या किसी शिकायत के माध्यम से आता है, तो एनएचआरसी जो है उसकी जांच करने का उसको अधिकार है कि वह उस चीज़ की जांच कर सकती है। सेकंड पॉइंट पे अगर आए, चलिए देखते हैं, तो एनएचआरसी मानवाधिकार के क्षेत्र में अनुसंधान का भी कार्य करती है, यानी ये अपनी रिपोर्ट पेश करती है कि हमने एक सर्वे किया, वहाँ पर इस तरह की चीज़ें हो रही हैं, ये गवर्नमेंट को अपना अपनी रिपोर्ट पेश करती हैं। कई बार सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को भी अपनी रिपोर्ट ये देती हैं कि हाँ यहाँ पर मानवाधिकार का उल्लंघन हुआ है। तीसरे पॉइंट पर अगर आते हैं तो एनएचआरसी जो है यानी जो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन है, वह जो है प्रकाशन यानी पेपर के माध्यम से, टीवी चैनलों पे जो न्यूज़ के माध्यम से भी जो है समाज के विभिन्न वर्गों के बीच में मानवाधिकार से जुड़ी जो है आप देखेंगे जानकारियाँ अक्सर आती रहती है, रेडियो में भी आता है कि ये चीज़ें जो हैं मानवाधिकार के उल्लंघन की श्रेणी में आती हैं। बंधुआ मजदूरी जैसे कई बार पहले आता था नेशनल पे, तो वहाँ पर उन चीज़ों को बताया जाता था कि वो भी एक तरह से मानवाधिकार का उल्लंघन है, या ह्यूमन ट्रैफिकिंग से जुड़ी हुई चीज़ें अगर होती हैं तो वहाँ भी जो है मानवाधिकार का उल्लंघन होता है। जबरी किसी से आप काम करा रहे हैं तो वो भी मानवाधिकार का उल्लंघन है। अब एनएचआरसी के पास जो है सिविल न्यायालयों की शक्ति प्राप्त है, क्योंकि इसमें हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के भी रिटायर्ड जज रहते हैं और इनको वो शक्तियाँ प्राप्त है। और यह जो है आपको कई बार झूठे मामलों में या जबरी जो है वहाँ पर फंसाया गया रहता है, तो वहाँ पर भी जो है यह आपको राहत प्रदान करते हैं अपनी जांच के द्वारा। और मानवाधिकार के उल्लंघन से संबंधित सभी जो है न्यायिक मामलों में यह हस्तक्षेप भी कर सकते हैं, इनके पास राइट्स हैं। ठीक है, अब लास्ट में आप एक देखे होंगे कभी-कभी जेलों का भी सर्वे किया जाता है, तो आयोग जो है किसी जेल, जेल में बंद कैदी या जो बाल सुधार गृह हैं वहाँ की जांच, या कई ऐसे जो नारी शिक्षा निकेतन हुए उनकी जांच जो है वह कर सकता है, निरीक्षण कर सकता है। और अगर वहाँ पर किसी प्रकार की कोई खामी होती है तो उसमें जो है अपनी सुझाव भी दे सकता है। तो ये तो आपका ये पॉइंट हुआ कि मानवाधिकार के कार्य तथा उनकी क्या शक्तियाँ हैं। बॉक्स इंफॉर्मेशन सबका है। चलिए अब मानवाधिकार और भारतीय संविधान, ठीक है, तो व्यक्ति के समग्र विकास के लिए मानवाधिकार आवश्यक है, ये तो हमने जाना, ठीक है। और मानवाधिकार और भारतीय संविधान किस तरह से एक सिक्के के ही दो पहलू बनते हैं, इसको आप देखेंगे तो भारतीय संविधान में भारतीय नागरिकों को तथा विदेशी नागरिकों को मौलिक अधिकारों में मानवाधिकार से संबंधित प्रावधान किए गए हैं। ये तो हम सभी जानते हैं कि उनको भी कुछ राइट्स हैं, हमें भी राइट्स हैं, ठीक है। और जीवन का अधिकार हुआ, स्वतंत्रता का अधिकार हुआ, समानता का अधिकार हुआ, और इन चीज़ों का उल्लेख भी हमारे संविधान में किया गया है मौलिक अधिकारों में, ठीक है।
तीसरे पॉइंट पर अगर हम आएँ तो भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भी यह बात की गई है कि हमारा देश कैसा होना चाहिए कि समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और लोकतांत्रिक गणराज्य घोषित किया गया है। समाजवादी से मतलब ये है कि सभी को इक्वल जो है, समाजवादी पार्टी नहीं, समाजवादी एक छवि बने हमारे देश की जो है। पंथ निरपेक्ष यानी राज्य का कोई धर्म नहीं होगा, व्यक्ति का धर्म होगा, और लोकतांत्रिक यानी एक लोकतांत्रिक प्रक्रिया होगी, एक चुनावी प्रक्रिया के माध्यम से हमारे यहाँ लोग आएंगे, किसी प्रकार से कोई राजशाही परंपरा हमारे यहाँ नहीं चलेगी। तो ये चीज़ थी हमारे संविधान से जुड़ी हुई। वहाँ भी मानवाधिकार का क्या रोल है उसको देखते हैं। अब सबसे लास्ट पॉइंट पर आ जाते हैं, कोरोना और मानवाधिकार। यानी स्टार्टिंग में जो चीज़ थी अब यहाँ उसके कंक्लूजन पे हम आते हैं कि आखिर यहाँ पर मानवाधिकार कहाँ से अचानक आ रहा है। तो मानवाधिकार आयोग ने मैंने बताया कि गृह मंत्रालय से अनुरोध किया कि लॉकडाउन के दौरान जो है, जो भी मानसिक रूप से बीमार हैं, जो बहुत गरीब हैं या जो शारीरिक रूप से अक्षम लोग हैं, उनकी देखभाल करने को कहा है। ठीक है, अब दूसरे पॉइंट पर अगर हम आएँ तो लॉकडाउन के दौरान क्या हो रहा है कि जो निर्देश हैं अधिकारियों को वो बड़े ही सख्त दिए गए हैं और जिनका सख्ती से पाल उनके ऊपर दबाव बना के जो है गवर्नमेंट के द्वारा दबाव बनाया जा रहा है कि आप इसका किसी भी तरह से इम्प्लीमेंट करिए। वहाँ पर क्या हो रहा है, जो लोक सेवक हैं उन वो अत्यधिक और तनाव और दबाव में आने की वजह से थोड़े से जो है सख्ती दिखा दे रहे हैं। तो वह भी मानवाधिकार आयोग कह रही है कि कृपया आप जो है जो गरीब हैं, मजदूर हैं, ठीक है, उनके साथ इस तरह का दुर्व्यवहार ना करें। ठीक है, ये अब आ जाते हैं नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर कि वो क्या कहता है। तो एन एच आर सी के अनुसार जो है गृह मंत्रालय को एक सब सभी राज्य हैं जो केंद्र शासित प्रदेश हैं उनको आवश्यक निर्देश जारी किया गया। ठीक है, और कहा गया कि उनके जो अधिकार क्षेत्र में चीज़ें आती हैं तो वहाँ पर वो क्या करें, जो भी मानसिक, शारीरिक या जो बहुत ही गरीब हैं उनके जो है भोजन, आब आश्रय और उनके चिकित्सीय देखभाल की भी व्यवस्था वो करें और किसी भी प्रकार से वह जो है इन अधिकारों से वंचित ना रह पाएँ, क्योंकि लॉकडाउन जैसी स्थिति है, कोरोना एक बहुत ही खतरनाक महामारी है, तो उससे उनका बचाव भी करें। ठीक है, तो ये चीज़ जुड़ी हुई थी आपके मानवाधिकारों से जुड़ी हुई। ठीक है, तो वही जाते जाते फिर कहेंगे कि नेल्सन मंडेला जी के शब्दों में अगर बात करें तो लोगों के उनके मानवाधिकार से वंचित करना उनकी मानवता को चुनौती देना है। तो ये चीज़ थी आपके मानवाधिकार से संबंधित। हमारे संविधान में क्या हो मानवाधिकार के प्रावधान हैं, कोरोना के मानवाधिकार से क्या है, आयोग कैसे बना, आयोग कैसे काम करता है, इससे जुड़ी हुई। तो उम्मीद करते हैं आपको चीज़ें अच्छी लगी होंगी, अच्छे से समझ में आई होंगी। तो अभी के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद। मिलते हैं फिर नए टॉपिक पर।